नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जो राष्ट्रपति हैं उनके चुनाव और उन पर जो महाभियोग है इसकी प्रक्रिया क्या होती है। चुनाव से लेकर आपको काफी सारी चीजें जो इंटरेस्टिंग हैं, जो इम्पोर्टेंट हैं, आज आपको इस वीडियो में पता चलेंगी कि इनडायरेक्ट इलेक्शन क्या होते हैं, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम ये क्या होता है, इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम ये क्या होता है। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आने वाले टाइम यानी कि जुलाई 2022 में जो राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है वो समाप्त होने वाला है और इसी के साथ जो उनके उत्तराधिकारी हैं उनके चुनाव को लेकर देश में 16वें राष्ट्रपति के चुनाव आयोजित किए जाएंगे। अब यहाँ जो ये न्यूज़ है चुनाव वाली, अब आप जो भी एग्जाम देने वाले हैं ऑब्वियसली उसके अंदर इससे काफी ज्यादा प्रभाव आ सकता है। पूछा जा सकता है कि जो President हैं उनसे रिलेटेड आर्टिकल आपसे पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए करंट अफेयर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं कि जो भी आप एग्जाम दे रहे हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो हम यहाँ सीखेंगे कि चुनाव कैसे किए जाते हैं राष्ट्रपति के। इसके बारे में बात करें तो देखिए, भारत के जो राष्ट्रपति हैं उनका चुनाव जो है वो एक निर्वाचक मंडल प्रणाली के माध्यम से किया जाता है। अब निर्वाचक मंडल प्रणाली क्या होती है, इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम इसको इंग्लिश में कहते हैं। इसको भी बहुत अच्छे से हम करेंगे। इसमें क्या होता है कि राष्ट्रीय और राज्य स्तर के सांसद जो हैं वोट डालते हैं। चुनाव का आयोजन जो है वो भारतीय चुनाव आयोग यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ India के द्वारा करवाया जाता है। एग्जाम में काफी बार पूछा गया है कि जो President है उनका चुनाव किनके द्वारा करवाया जाता है, तो ध्यान रखना इलेक्शन कमीशन ऑफ India इनके द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। या फिर पूछ लेते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ India किन किन का चुनाव करवाते हैं। निर्वाचक मंडल यानी जो ये इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम है इसके अंदर कौन कौन शामिल होते हैं। देखिए, ये एक निर्वाचक मंडल हो गया यानी इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम हो गया। इसके अंदर कौन कौन होंगे, इसके अंदर एमपी होंगे, एमएलए होंगे जो स्टेट से आते हैं, और एक यूनियन टेरिटरी से आने वाले भी एमएलए हो सकते हैं। मतलब कि यूनियन टेरिटरी जिसमें विधानसभाएं हैं, ध्यान रखना विधानसभाएं किस किस में, एक तो दिल्ली होगी, एक पुडुचेरी होगी, जम्मू एंड कश्मीर होगी। ओके, जम्मू एंड कश्मीर में अभी परिसीमन कंप्लीट हुआ है, यहां पर भी विधानसभा होने वाली है। अब यहां पर कुछ चीजें आपको जाननी चाहिए कि इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम इतना ही नहीं है, यहां पर जो बोल दिए कि इसमें एमपी होंगे, एमएलए होंगे, ये जो स्टेट से आते हैं, और यहां पर जो यूनियन टेरिटरी से आगे, ये नहीं, इसमें भी कुछ छंटके आते हैं इस इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम में। छंटके कैसे आते हैं समझो जरा। देखिए कि ये हो गया इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम। अब इस इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम के यहां पर दो चीजों में देखते हैं।
इसमें कौन होंगे? इसमें एमएलए होंगे। ओके, इसमें कौन होंगे? इसमें एमपी होंगे। अब यहां बात करूं एमपी की, तो ये एमपी भी दो जो होते हैं ना हमारे सामने, कौन कौन से? राज्यसभा वाले और लोकसभा वाले। राज्यसभा वाले और लोकसभा वाले, इनको एमपी तो कहते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं। अब यहां पर 545 जो है इनकी स्ट्रेंथ है, 245 जो है वो इनकी स्ट्रेंथ है। तो क्या ये सारे के सारे जो है वो इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम में आएंगे क्या? नहीं, ऐसा नहीं होगा। देखिए इस 545 में दो एंग्लो इंडियन है, दो एंग्लो इंडियन है, फिलहाल तो वो अभी खत्म कर दिए गए हैं, मैं आपको पुराने सिस्टम के अकॉर्डिंग समझा रहा हूं। इसके अंदर दो एंग्लो इंडियन आते हैं जिनको नॉमिनेट किया जाता है, चुना जाता है किसके द्वारा? President के द्वारा। तो ये जो है वो इसके अंदर शामिल नहीं होते। बाकी 543 जो है वो इलेक्टोरल कॉलेज में शामिल होते हैं। सेम टू सेम राज्यसभा के अंदर आपको पता है कि 12 सदस्य जो है वो मनोनीत किए जाते हैं President के द्वारा, तो ये 12 सदस्य जो है वो इस इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम में शामिल नहीं होंगे। बाकी 233 जो है वो इस इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम में शामिल होंगे। ओके, तो ऐसा नहीं है कि सारे के सारे लिख देने हैं, सारे नहीं होते हैं, इसमें भी छंट के आते हैं। सेम प्रोसीजर होता है हमारे सामने एमएलए का। एमएलए में जिसमें स्टेट आ जाता है और साथ ही साथ जिसमें यूनियन टेरिटरी आ जाती है। यूनियन टेरिटरी वो जिनके अंदर विधानसभा है, वो जो है उस विधानसभा में जो निर्वा जिनको इलेक्शन के द्वारा इलेक्शन के द्वारा जो आए हैं, जिनको चुना गया है इलेक्शन के द्वारा, वो इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम में शामिल होंगे। स्टेट में भी तो ऐसा ही होता है ना। अब स्टेट में क्या होता है, एक विधानसभा होती है, एक विधानसभा होती है और एक विधान परिषद होती है, विधान परिषद होती है। ओके, तो विधान परिषद जो है आपको पता है कि हमारे भारत में कुछ एक राज्यों में विधान परिषद है, कुछ एक राज्यों में विधान परिषद है, और पूरे के पूरे भारत में जहां पर राज्य है वहां पर सभी तो विधानसभाएं हैं, लेकिन विधान परिषद में से जो भी सदस्य होते हैं वो इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम में नहीं जाते हैं। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। विधानसभा वाले जाएंगे और विधानसभा वाले में भी वो जाएंगे जो मतलब कि इलेक्शन के द्वारा आए हैं, निर्वाचित हुए हैं। ओके, नॉमिनेटेड नहीं होंगे। क्लियर यहां पर? तो ये होता है इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम में जिन जो मतलब इलेक्टोरल कॉलेज सिस्टम में आते हैं। अब जो President है उनसे रिलेटेड आर्टिकल आपको याद रखने हैं, लाइन वाइज हैं यहाँ पर, जैसे कि आर्टिकल फोर्टी फिफ्टी फोर हो गया, Article 55, Article 56, 57, 58। 54 में क्या है, राष्ट्रपति के चुनाव के बारे में बातें की गई हैं। 55 में राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया के बारे में बात की गई है। राष्ट्रपति के पद का कार्यकाल यहां पर 56 में बोला गया है। पुनर्निर्वाचन हेतु पात्रता यानी एलिजिबिलिटी फॉर री इलेक्शन, इसके बारे में 57 आर्टिकल में दिया गया है। और राष्ट्रपति के रूप में चुनाव हेतु आयोग योग्यता यानी क्वालिफिकेशन के बारे में 58 आर्टिकल में पता चलता है। और राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है, ये 61 आर्टिकल में पता चलता है। इसके बारे में हम बात करेंगे। ओके, अब देखिए जो प्रक्रिया है यानी कि इलेक्शन की जो प्रक्रिया होती है राष्ट्रपति के, उसके बारे में बात करते हैं। देखिए मतदान से पहले क्या होता है कि नामांकन चरण आता है कि आप चाहें तो मन होता है ना कि सर क्या मैं President बन सकता हूं क्या? बेशक बन सकते हो President, अपना जो है आप नामांकन कर लीजिए, मतलब कि अपने आप को ना उस चरण मतलब कि कहें कि मैं भी नॉमिनेशन उसके फॉर्म भर लीजिए, लेकिन वो फॉर्म इतना आसान नहीं होता। आप सोचें कि मैं एक फॉर्म भर देता हूं, जैसे Government Job का फॉर्म भरते हैं, ये इतना आसान नहीं है। क्या होता है कि अगर आपको चुनाव लड़ना है President का, उसके लिए आप उम्मीदवार के तौर पे खड़ा होना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको 50 प्रस्तावकों और 50 समर्थकों की उनके साइन की जरूरत होगी। ओके, अब ये यानी टोटल संख्या 100 होगी, यानी 100 लोगों के साइन की जरूरत होगी, यानी जिसमें 50 प्रस्तावक होंगे और 50 समर्थक होंगे। अब ये 100 जो है वो कुछ कुछ भी हो, मतलब कि वो लोकसभा के हो सकते हैं, वो राज्यसभा के हो सकते हैं, या फिर जो निर्वाचन मंडल में आने वाले सदस्य हैं वो उनमें से कोई भी हो सकता है, यानी उसमें एमएलए हो गए, उसमें एमपी हो गए, क्लियर यहाँ पर, तो वो कोई भी हो सकते हैं। ये जो प्रक्रिया है यानी 50 प्रस्तावक और समर्थकों वाली, इसकी जरूरत क्यों पड़ी? इसको वैसे लागू किया गया था 1974 में। एक्चुअल में क्या होता था कि इससे पहले 1974 में हर कोई हर कोई जो है वो एक तरीके से President के लिए खड़ा होने लग गया था, क्योंकि इतनी रिक्वायरमेंट नहीं थी, मतलब कि इतना ये नहीं था कि भी 100 लोगों के हस्ताक्षर की जरूरत होती है, जो एमपी हो गए, जो एमएलए हो गए, इनके साइन की जरूरत होती है, ऐसा पहले नहीं था। तो काफी सारे जो लोग हैं यहाँ पर President के उम्मीदवार के तौर पर खड़े होने लगे। तब यहाँ पर जरूरत पड़ी कि एक कुछ ना कुछ क्राइटेरिया रखा जाए ताकि ये जो इतने जो नामांकन आ रहे हैं इनको कम किया जा सके। तो इसलिए 1974 में इस चीज को इंट्रोड्यूस किया गया कि 50 प्रस्तावक और 50 समर्थक यहाँ पर जरूरत होगी। ओके, अब यहाँ एक मतदाता एक से अधिक उम्मीदवारों का नामांकन का प्रस्ताव या समर्थन नहीं कर सकता। इसका मतलब हुआ ये जो 100 लोग हैं इन्होंने किसी ए नाम के व्यक्ति को कहा कि भाई हम इसको खड़ा करना चाहते हैं ये President के इलेक्शन के लिए, लेकिन अब ये जो 100 लोग हैं वो किसी बी के लिए यहां पर कह नहीं सकते कि हम यहां पर बी के ऊपर भी कह रहे हैं, या फिर इन 100 में से कोई एक अलग से हट गया, उसने कहा कि मैंने ए को भी दे दिया और कभी मैं ए के साथ भी हूं और मैं बी के साथ भी, नहीं होना है तो एक के साथ होना, यानी उसी का समर्थन करना होगा। ओके, अब ऐसा इसमें बात लिखी गई है कि प्रत्येक वोट का मूल्य क्या है और इसकी गणना कैसे होती है। अभी जैसे आप जनरल इलेक्शन देखते हैं, जिसमें जनरल इलेक्शन में बात करें तो आपके सामने एक वोट होता है और एक जो जनरल इलेक्शन में एक इंसान एक वोट डालता है, लेकिन President के इलेक्शन में ऐसा नहीं होता। इसमें एक वोट की वैल्यू निर्धारित की जाती है। वोट की वैल्यू कैसे निर्धारित की जाती है? देखो, प्रत्येक सांसद यानी जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है और जो विधायक है यानी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, जो विधायक है उनके द्वारा जो वोट डाले जाते हैं उनकी गणना एक वोट के रूप में नहीं होती है। मतलब कि जैसे एक एमपी है, उन्होंने एक वोट डाल दिया तो ऐसा नहीं है कि ये एक वोट गया, इसकी वैल्यू डिसाइड होती है। अभी आपको पता चलेगा वो वैल्यू कैसे डिसाइड करते हैं। जैसे राज्यसभा और लोकसभा के जो प्रत्येक सांसद हैं उनके प्रत्येक वोट की वैल्यू जो है वो 708 जो है वो निश्चित की गई है। क्लियर यहाँ पर। अब आप मल्टीप्लाई कर लीजिए कितने जो वोट हैं यहाँ पर, अ, 245, 245 जो है वो राज्यसभा के अंदर है, जिसके अंदर 12 जो है वो नॉमिनेटेड होते हैं। अगर इसमें से माइनस कर दूं 233, यानी इसमें से 233 में से यानी एक जो राज्यसभा का जो, अ, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है राज्यसभा से, उनके जो एक वोट की कीमत कितनी है, 708 है। ओके, विधायक जो है यानी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली जो स्टेट से आते हैं, वहां पर उनके वोट की जो वैल्यू है वो अलग-अलग राज्यों में डिपेंड करती है उनकी जनसंख्या के अकॉर्डिंग। यहां पर एक संशोधन हुआ था, 84 संशोधन, जिसमें बोला गया था, 2001 में हुआ था, जिसमें बोला गया था कि जो वर्तमान जो राज्य हैं उनकी जनसंख्या 1971 के अकॉर्डिंग उनके आंकड़ों पर आधारित, जिसमें बदलाव जो वो 2026 के बाद की जनगणना के आंकड़ों पर प्रकाशित होने के बाद किया जाएगा। इसमें कहा गया था कि देखिए जो विधायक है उनके राज, उनके वोट का मूल्य जो है वहां पर जितनी जनसंख्या है किसी राज्य में, मोले उत्तर प्रदेश मैंने ले लिया, उत्तर प्रदेश में जनगणना की मतलब 1971 के अकॉर्डिंग, 1971 की जनसंख्या के अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या रही है, जो जनसंख्या है उसको डिवाइड कर देंगे, उसको डिवाइड कर देंगे जहां पर विधानसभा की सीटों से। फॉर एग्जांपल 404 सीट है उत्तर प्रदेश में और जनसंख्या होगी यहां पर किसकी, उत्तर प्रदेश की मान ले 20 करोड़ हो गई, 20 करोड़ प्लस ले लेते हैं और इनको 404 से डिवाइड कर देंगे। अब जो आंसर जो निकल कर आएगा उसको वन हन-, वन बाय थाउजेंड से और मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी ये जो आंसर आएगा उसको 1000 से और डिवाइड कर दिया जाएगा। ये इसलिए किया जाता है एक तरीके से उसको जो वैल्यू आती है उस बहुत बड़ी आती है। तो आप 20 करोड़ को 404 से डिवाइड करेंगे, ऑब्वियसली वैल्यू बहुत बड़ी आएगी। उस वैल्यू को छोटा करने के लिए, समझने के लिए इसको 1000 से और डिवाइड कर दिया जाता है। तो यहाँ पर आपके सामने लिखा गया है कि प्रत्येक विधायक के वोट का मूल्य जो है वो राज्य विधानसभा में जो जनसंख्या है उसको डिवाइड कर दिया जाएगा जो विधायक है उनकी संख्या से। अब जो आएगा उसको 1000 से विभाजित कर दिया जाता है। अब ये 1000 का फंडा जो क्या है मैंने आप लोगों को समझा दिया। अब उदाहरण के लिए बात करें, देखिए प्रत्येक विधायक की सबसे अधिक वोट वैल्यू 208 है, मतलब जिसमें उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश की जो है वो प्रत्येक विधायक की वोट वैल्यू सबसे अधिक है। क्यों? क्योंकि वहां पे जनसंख्या ज्यादा होगी, अब वह सीट होगी उसके अकॉर्डिंग। और महाराष्ट्र में जो है विधायक के वोट की मूल्य जो है वो 175 है, जबकि अरुणाचल प्रदेश की यहाँ सिर्फ 8 है। क्लियर हो गया। अब ये जो जन, ये जो वैल्यू है वो वेरी करती है अकॉर्डिंग टू अलग-अलग स्टेट में वहां पर जनसंख्या क्या है।
ये मैंने चीजें आपको बता दी। ये तो होगी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, उनके एक वोट की वैल्यू आपको निकालना। अगर आपको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के वोट की वैल्यू निकालनी है, इसमें क्या होगा, ये जितने भी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हैं इनके जो वोट की वैल्यू आई है उनको डिवाइड कर देंगे जस्ट सिंपल जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनसे, इनसे जो है वो यहाँ पर वैल्यू निकल के आ जाएगी। ये बड़ा आसान होता है। ओके, अब जीत सुनिश्चित करने के लिए क्या जरूरत होती है? अब मेंबर ऑफ हमने जो है वोट निकाल लिया कि भी एक वोट की वैल्यू क्या होती है। अब एक चीज समझनी है आपको, यहां पर जो है मैं एग्जाम्पल के तौर पे बोल रहा हूं कि 50 जो लोग हैं वो वोट डाल रहे हैं, 50 जो लोग हैं वो वोट डाल रहे हैं। होता क्या है, ए बी सी डी ये चार जो है वो नॉमिनेशन अपना नामांकन भर के बैठे हैं कि हम उम्मीदवार हैं, क्या है कि हम जो है इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो 50 लोगों ने यहाँ पर जो है इनको वोट किया। तो मान लें कि यहाँ पर इसको 17 वोट मिले, यहाँ पर इसको 13 वोट मिले, यहाँ पर इसको 12 वोट मिले, यहाँ पर इसको 8 वोट मिले। अब जनरल इलेक्शन की बात करूं तो जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले तो वो विजेता हो गया ना। यहां ऐसा नहीं होता है, यानी कि President इलेक्शन में ऐसा नहीं होता कि जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले ये ऐसा नहीं जाएगा, मतलब कि 17 वोट वाला यहां पर विनर नहीं माना जाएगा। तो किसको माना जाएगा? फिलहाल एक बार थोड़ा सा धैर्य रखो, यहां पर समझते हैं। देखिए, एक मनोनीत उम्मीदवार जो है वो साधारण बहुमत के आधार पर जीत हासिल नहीं करता। जैसे मैंने आपको बोला साधारण बहुमत हो गया ना, 17 मिले तो 17 वाला जो यहाँ पर जीतेगा नहीं, बल्कि वोटों की एक विशिष्ट कोटे को हासिल करने की प्रणाली के माध्यम से जीत सुनिश्चित की जाती है। एक इलेक्ट्रोल कोटा होता है, उस इलेक्ट्रोल कोटा तक पहुंचना होता है, यानी उस इलेक्ट्रोल कोटा पे पहुंचेंगे उसके अकॉर्डिंग जो है वहां पर जीत दी जाती है, यानी कि वहां पर वो विनर माने जाते हैं। मतगणना के दौरान जो है वो चुनाव आयोग द्वारा मत पत्रों के माध्यम से निर्वाचक मंडल द्वारा डाले गए सभी वैध वोटों का योग किया जाता है और जीत के लिए उम्मीदवार को डाले गए कुल मतों का 50% प्लस वन प्राप्त करना होता है। अब 50% प्लस वन यानी कि जो 26, ये जो वो 50 है इसका आधा कितना हो गया, 25 प्लस वन यानी 26 वोट हासिल करने होंगे। अब 26 तो यहां पर मिले नहीं, तो ये कैसे होगा, अभी इसको समझाता हूं मैं आपको। आम चुनावों में आम चुनावों के विपरीत यहाँ एक मतदाता एक पार्टी के उम्मीदवार के लिए वोट करते हैं तथा निर्वाचक मंडल के मतदाता मतपत्र पर उम्मीदवारों के नाम वरीयता क्रम में लिखे जाते हैं। इसका मतलब ये हो गया, देखिए जो आम चुनाव होते हैं ना उसमें तो एक व्यक्ति एक वोट डाल देगा, जिसको सबसे ज्यादा वोट मिल गया वो जीत जाएगा। लेकिन इसमें क्या होता है President के इलेक्शन में, President के इलेक्शन में माना कि 50 लोग जो हैं यहाँ पर वो वोट डाल रहे हैं। अब 50 वोट जो वोट डाल रहे हैं ए बी सी डी, ये जो है यहाँ पर उम्मीदवार खड़े हैं। तो ये 50 लोग हैं अपनी अपनी प्रेफरेंस देंगे कि भाई मैं जो है ए को पहले चाहता हूं, फिर इसी 50 में से माने कि कोई एक ये यहाँ पर मैं कह सकता हूं कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यहां पर आए, इन्होंने कहा कि मैं तो ए को नंबर वन चाहता हूं, बी को नंबर दो पे चाहता हूं, सी को नंबर थ्री पे चाहता हूं, डी को नंबर फोर पे चाहता हूं। फिर एक और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट निकल कर आए, ठीक है, एक और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट निकल कर आए, उन्होंने कहा कि नहीं मैं तो बी को चाहता हूं फर्स्ट प्रेफरेंस देना। फिर सेकंड प्रेफरेंस उन्होंने ए को दे दी, थर्ड प्रेफरेंस उन्होंने सी को दे दी, फिर फोर्थ प्रेफरेंस उन्होंने डी को दे दी। तो यहां पर प्रेफरेंस दी जाती है, क्लियर। अब ये प्रेफरेंस दी जाती है, इसके आधार पर ये चीजें गिनी जाती हैं। अभी इसको बहुत अच्छे से समझाने वाला हूं, समझिए। यहां पर जैसे कि 50 व्यक्ति हैं, उन्होंने ए बी सी डी शुरुआत में 17, 13, 8 और यहां पर मैं कह सकता हूं, एक मिनट एक मिनट, ये यहां पर 8 नहीं लेते हैं, थोड़ा सा इजी इक्वेशन करते हैं इसको, एक मिनट। 50 जो थे वो वोट मतलब कि वोट डालने वाले थे, 4 जो है वो उम्मीदवार खड़े थे President के इलेक्शन के लिए, ओके। अब इन 50 ने वोट डाला, तो वोट डाला तो यहां पर क्या हुआ, ए को जो है वोट मिले, ए को जो है वोट मिले 17, बी को जो है वोट मिले 13, सी को जो वोट मिले 12, डी को वोट मिले 8। अब यहां बात करें कि इलेक्शन जो है, मैंने क्या कहा, अगर इलेक्शन जीतना है तो 26 वोट चाहिए होंगे, लेकिन 26 वोट तो किसी को नहीं मिले। तो यहां क्या होता है, यहां आता है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट का सिस्टम, मतलब कि इसमें देखा जाएगा सबसे कम वोट किसको मिले, डी को मिले। अब ये जो डी है इसको बाहर कर दिया जाएगा, इसको जब बाहर कर दिया जाएगा तो इसमें जो डी डी है इनके द्वारा जो ये 8 लोग थे, ठीक है, ये 8 लोग मैं बना रहा हूं, 1 2 3, ड्राइंग ऐसी है काम चला लेना, 4 5 6 7 8। अब ये जो 8 जो लोग हैं इन्होंने वोट तो दिया होगा ना, इन्होंने वोट तो दिया होगा किसी ना किसी को, मतलब कि इन्होंने डी को वोट दिया था, इन्होंने डी को वोट दिया था और उसकी प्रेफरेंस एक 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 रखी थी इन आठों ने। अब जब यहां पर हमने देखा कि किसी को पूर्ण बहुमत, मतलब कि 26 प्लस 26 वोट तो किसी को मिले नहीं, तो 26 वोट मिले नहीं, तो यहाँ पर सिंगल ट्रांसफरेबल वाला सिस्टम यहाँ पर लागू होता है। इसमें क्या होता है, जिसको सबसे लीस्ट वोट मिले उसको बाहर कर दिया जाएगा और यहाँ पर इनके द्वारा जो दूसरी तीसरी चौथी परफॉर्मेंस दी गई थी उसके अकॉर्डिंग जो है वो अब फर्स्ट परफॉर्मेंस बन जाएगी। अब देखो इन इन्होंने ए को तो कोई ना कोई प्रेफरेंस दी होगी, इन्होंने मान लें कि इन्होंने दो दो दी होगी, इन्होंने 3 दी होगी, इन्होंने 4 दी होगी, इन्होंने 2 दी होगी, इन्होंने 3 दी होगी, इन्होंने 4 दी होगी, इन्होंने 2, इन्होंने 3, ऐसे दी होगी प्रेफरेंस, मतलब कि ए को प्रेफरेंस इन्होंने ऐसे दी होगी। तो ये जो सबसे लीस्ट वोट निकल के आए हैं इनको तो जब यहाँ पर हटा दिया जाता है तो ये जो सेकंड प्रेफरेंस है ये बन जाती है फर्स्ट प्रेफरेंस, ये फर्स्ट प्रेफरेंस बन जाती है। अब ये फर्स्ट प्रेफरेंस बन गई तो ए को कितने वोट मिल गए, तीन और मिल गए, तो ट्वेंटी वोट हो गए। तो ऐसे ऐसे चीजें चलती चलेंगी। अब यहां पर माने कि भी दो वोट यहां पर बी को और एक्स्ट्रा मिल गए होंगे तो फिफ्टीन हो गए होंगे। यहां पर सी को एक वोट, दो और तीन पांच, तीन वोट और मिल गए होंगे, पंद्रह पंद्रह हो गए होंगे। यहां पर भी अभी भी कोई नहीं जीता, तो पंद्रह जो यहां पर लिस्ट जो और निकल कर आएंगे उनको और बाहर कर दिया जाएगा। फिर यहां पर क्या किया जाता है, उनके वोट को जो वरीयता के अकॉर्डिंग जहां पर प्रेफरेंस मतलब पहले पहले वाली हटा के जो सेकंड नंबर पे आएगी उसको फर्स्ट नंबर मान लिया जाएगा और वोट कर ऐड कर दिए जाएंगे, और इस तरीके से हमारे सामने President का इलेक्शन कंप्लीट हो जाता है। ये काफी लंबा प्रोसीजर है, इसलिए पूरे देश के अंदर इसको लागू नहीं किया जाता है। सिर्फ और सिर्फ President के इलेक्शन के लिए, इन चीजों के लिए बहुत कम बहुत कम इलेक्शन के लिए इस सिस्टम का यूज किया जाता है। ओके, उम्मीद करता हूं कि बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट था, मैंने समझाने की बहुत कोशिश की है अपनी तरफ से। समझ ना आए तो कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन ओपन रहता है तो वहां पर अपने डाउट्स लिख सकते हैं। देखिए अब राष्ट्रपति का महाभियोग है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। अरे चल रहे हैं ना। देखिए महापति महा, जो राष्ट्रपति है उनके ऊपर जो महाभियोग है यानी कि इंपीचमेंट है वो कैसे होता है। अब ध्यान रखना इंपीचमेंट होता है, रिमूवल शब्द मत यूज कर लेना, रिमूवल शब्द यूज नहीं होगा, इंपीचमेंट शब्द होगा। आर्टिकल 61 के अकॉर्डिंग जो है राष्ट्रपति के कार्यकाल की समाप्ति से पहले केवल संविधान के उल्लंघन यानी Violation Of Constitution के आधार पर उसे पद, पद से हटाया जा सकता है। यानी Violation Of Constitution हो उसी को जो है इंपीचमेंट प्रक्रिया के द्वारा लागू किया जा सकता है कि इंपीचमेंट लगा दी जाए क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन का वायोलेशन हो गया राष्ट्रपति के द्वारा। अब आपको काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग न्यूज मिलेगी, जानकारी मिलेगी। देखिए जो संविधान का उल्लंघन है इसकी डेफिनेशन कहीं दी नहीं गई है कि होता क्या है संविधान का उल्लंघन, इसकी डेफिनेशन के बारे में बताया नहीं गया। अब देखिए राष्ट्रपति का जो महाभियोग है, जो इंपीचमेंट प्रोसेस है, वो संसद के किसी भी सदन के द्वारा यानी कि राज्यसभा के द्वारा, राज्यसभा के द्वारा या फिर लोकसभा के द्वारा, किसी भी सदन के द्वारा शुरू किया जा सकता है। और चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को बताना होता है कि हम जो है वो ये आ, मोशन या फिर इंपीचमेंट प्रोसेस लाने वाले हैं। तो राष्ट्रपति के विरुद्ध प्रस्ताव का सदन कम से कम एक चौथाई सदस्यों का हस्ताक्षर होना चाहिए, चाहे वो किसी भी सदन में गए हो, उस सदन में जो है वो एक चौथाई सदस्यों के द्वारा हस्ताक्षर हो, तब जाके ये प्रोसेस आगे बढ़ता है। फिर राष्ट्रपति का जो महाभियोग है जिसमें ओरिजिनेट हुआ है जिस भी हाउस में, उसमें दो दो तिहाई बहुमत से वो पारित होना चाहिए। अब साइन हो गए, साइन होने के बाद ये प्रस्ताव आ गया, इसके ऊपर वहां पर बहस होगी, बहस होने के बाद दो तिहाई बहुमत से वहां पर उस प्रोसेस को मतलब कि ये पास होना चाहिए। पास होने के बाद ये लोकसभा में जाता है, लोकसभा में या फिर लोकसभा में पास हुआ तो वो राज्यसभा में जाता है। तो ये प्रोसेस आपको समझ लेना है। अब यहाँ पर क्या होता है, इसके बाद जब ये दूसरे सदन में जाएगा तो दूसरे सदन में यहाँ पर इस पर ये डिस्कशन होगी, डिस्कशन होगी तो दूसरा सदन यहाँ पर क्या कहेगा, एक कमेटी बनाएगा जो इन्वेस्टिगेट करेगी कि जिनके ऊपर जो ये चार्जेस लगाए गए हैं President के ऊपर वो सही है या गलत। अब उस कमेटी के द्वारा क्या है, अपनी रिपोर्ट जब दी जाती है तब वहां पर दो तिहाई बहुमत के द्वारा उसको पास कर देना चाहिए, तब जाके इंपीचमेंट माना जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान क्या होता है कि राष्ट्रपति को भी अपने एक वकील करने का अधिकार होता है, अपने आप को बचाव करने का अधिकार होता है, ये सारी चीजें वहां पर दी जाती हैं राष्ट्रपति को। क्लियर? तो ये था इंपीचमेंट प्रोसेस। और ध्यान रखना है कि दो तिहाई बहुमत स्पेशल मेजोरिटी के द्वारा ही हटाया जाता है, यहाँ पर इंपीचमेंट प्रोसेस होता है। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को President के इलेक्शन, उनके इंपीचमेंट, ये सारी तमाम बातें आपको पता चल गई होंगी। फिर से बता देता हूं कि पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो की। तो वीडियो पसंद आई है, समझ आई है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए चैनल को एज वेल एज वीडियो को, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। Thank you for watching this video.